नमस्कार किसान साथियों, यह है सोनालिका डी आई सात सौ चौंतीस Tractor. पूरा पैसा वसूल Tractor है। कम पैसों में काफ़ी शानदार Tractor आपको दिया जा रहा है। बॉडी के बाहर हेडलैम्प हैं, कंपनी फिटेड, आगे आपको बम्पर भी दिया जा रहा है। काफ़ी बड़ी जाली है, सिंगल पीस बोनट है जो कि एक चाबी की सहायता से खुलता है। आगे से आप Tractor की लुकिंग देख सकते हैं, टिपिकल सोनालिका स्टाइलिंग के साथ ये Tractor आता है। किसान साथियों, Tractor का व्हील बेस 1970 एम एम दिया गया है। Power Plus Series का Tractor है, काफ़ी शानदार, माइलेज भी काफ़ी अच्छा है, मतलब तेल का खर्चा भी कम है। अगर बात की जाए Tractor के इंजन की, तो इसके अंदर आपको सैंतीस H P category, 2000 engine rated RPM, तीन सिलेंडर, नॉन टर्बो, 2780 सीसी का इंजन मिलता है, जो कि अपना मैक्सिमम टॉर्क अट्ठाईस दशमलव नौ परसेंट टॉर्क ये उत्पन्न करता है, मतलब two eight point nine percent torque इस Tractor के अंदर आता है, जो कि इस एचपी कैटेगरी में काफ़ी अच्छा टॉर्क माना जाता है। लगभग तीस एच पी, तीस परसेंट का टॉर्क इसका इंजन आपको प्रोवाइड कराता है। ये देखिए, शानदार कॉम्पैक्ट साइज़ का आईटीएल कंपनी द्वारा बनाया जाने वाला इंजन है, काफ़ी रिलायबल इंजन है। 55 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी आपको मिलती है। किसान साथियों, Tractor के अंदर आपको माइको बॉश कंपनी का इनलाइन पंप दिया गया है। ये देख सकते हैं, तीन सिलेंडर इंजन तक डीजल पहुंचाने के लिए माइको बॉश कंपनी का इनलाइन पंप। साथ ही आपको सिंगल डीजल फिल्टर और वाटर सेपरेटर की सुविधा दी गई है, जो कि आपके तेल को शुद्ध होने के बाद ही पंप तक भेजते हैं। Single drop arm mechanical steering है, पावर स्टीयरिंग के साथ ऑप्शन में आपको मिल जाता है। अगला वाला एक्सल नॉन एडजस्टेबल है, फिक्स टाइप का, आप अगले वाले एक्सल को एडजस्ट नहीं कर सकते। अगला टायर आपको छः सोलह का मिलता है। पीछे आपको हाइड्रोलिक ऑयल फिल्टर और इंजन ऑयल फिल्टर मिल जाते हैं, मतलब आपका जो हाइड्रोलिक पंप है उसमें पिछले हिस्से का तेल आने से पहले फिल्टर होकर आता है। ये यहाँ पर हाइड्रोलिक का पंप दिया गया है। अगर आप पावर स्टीयरिंग वाला मॉडल लेंगे तो उसका पंप भी आपको अलग से मिलेगा। यहाँ पर हीटिंग का गार्ड लगा है साइलेंसर के एल्बो पर। 734 शानदार वेट टाइप का एयर क्लीनर दिया गया है, गीला वाला, जो कि थ्री स्टेज की क्लीनिंग करता है और प्री क्लीनिंग के साथ आता है, जो कि ये काफ़ी अच्छी बात है। बैटरी को साइड में माउंट किया गया है। बात करें Tractor के प्लेटफॉर्म की, तो प्लेटफॉर्म सपाट तो नहीं है, लेकिन पैरदान काफ़ी ज़्यादा ऊंचे हैं, आप देख ही सकते हैं। सेंटर शिफ्ट गियर लीवर्स हैं, एडजस्टेबल सीट है, आप अपनी सीट को आवश्यकता के अनुसार आगे और पीछे एडजस्ट कर सकते हैं और अपने वजन के हिसाब से भी आप इसको एडजस्ट कर सकते हैं। नीचे एक वॉल्व दिया गया है जिसकी मदद से आप हाइड्रोलिक उठने और गिरने की स्पीड को कम और ज़्यादा कर सकते हैं, जिससे फ़ायदा ये होता है कि कोई भारी इम्प्लीमेंट अगर आपकी हाइड्रोलिक पर लगा हुआ है Tractor की, तो उसे आप आसानी के साथ धीरे-धीरे नीचे ला सकते हैं। अगर भारी इम्प्लीमेंट के साथ वो तेज़ी से नीचे आएगा तो उसका टूटने का खतरा हमेशा बना रहता है।
किसान साथियों, Tractor के पिछले टायर तेरह छः अट्ठाईस के मिलते हैं। शानदार इंडिकेटर्स और पिछले वाले फेंडर भी काफ़ी मजबूती के साथ बनाए गए हैं। दूसरी साइड से भी आप प्लेटफॉर्म देख सकते हैं। किसान साथियों, बात करते हैं Tractor के पिछले हिस्से की, तो सोनालिका का पिछला हिस्सा पहले से ही काफ़ी ज़्यादा मजबूत आता है। आप देख सकते हैं इनबोर्ड रिडक्शन टाइप की तकनीक का पिछला वाला एक्सल दिया गया है कुछ ग्रीसिंग पॉइंट्स के साथ। मतलब आपका जो Tractor का पिछला वाला हिस्सा है वो पूरी तरह तेल में डूबा हुआ नहीं है, उसके कुछ हिस्सों पर, कुछ पॉइंट्स पर आपको ग्रीस करना पड़ेगा। ये आप देख सकते हैं, लेकिन काफ़ी ज़्यादा हैवी ड्यूटी है, बहुत ही भारी पिछला हिस्सा Tractor के अंदर दिया गया है। किसान साथियों, Tractor के अंदर आपको 2000 केजी की लिफ्ट कैपेसिटी मिलती है एडीडीसी टाइप की कैटेगरी टू की, और लिंकों की सपोर्ट भी काफ़ी अच्छी खासी है, लिंकें भी मजबूत दिखाई दे रही हैं। तीन सेंसिंग पॉइंट हैं आपके इम्प्लीमेंट को Tractor के अनुसार, Tractor के मैनेज करने के लिए, अटैच करने के लिए और मिट्टी के अनुसार सेंस करने के लिए, जो कि ये काफ़ी अच्छी बात है। एडजस्टेबल हिच है, ऊपर से नीचे काफ़ी अधिक दूरी तक आप आपके हिच को एडजस्ट कर सकते हैं। बात करें अगर Tractor की पीटीओ की, तो इसके अंदर आपको बत्तीस एच पी सिक्स स्प्लाइन 540 आरपीएम वाली सिंगल स्पीड पीटीओ मिलती है स्टैंडर्ड, जो कि अपने 540 आरपीएम 1700 इंजन रेटेड आरपीएम पर निकालती है। सिंगल स्पीड पीटीओ ज़रूर है, लेकिन काफ़ी ज़्यादा हैवी है। एचपी कैटेगरी के हिसाब से बत्तीस एचपी की पीटीओ इस Tractor के अंदर दी गई है। टिपिंग ट्रॉली लगाने के लिए, हाइड्रोलिक ट्रॉली लगाने के लिए एक हाइड्रोलिक वॉल्व दिया गया है, एससीवी वॉल्व। और सबसे अच्छी बात यह है कि इस वॉल्व को मैनेज करने के लिए अलग से डबल एक्टिंग लीवर दिया गया है। ये वाला लीवर डबल एक्टिंग लीवर है, आगे भी एक्ट करता है, पीछे भी एक्ट करता है। बहुत ही शानदार फीचर है, हर एक Tractor में आना चाहिए। कुछ Tractor कंपनियां इसका अलग से चार्ज करती हैं, लेकिन सोनालिका में ऐसा नहीं है। फेंडर के बीच में एक ग्रिल लगी है, जिससे आपके पिछले वाले फेंडर वाइब्रेट नहीं करते, Tractor में वाइब्रेशन कम से कम रहता है। शानदार पिछला वाला हिस्सा है Tractor की एचपी कैटेगरी के अनुसार। किसान साथियों, ये है Tractor का डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, कुछ एनालॉग क्लस्टर्स के साथ आता है। स्टीयरिंग व्हील मीडियम साइज़ का है, ना छोटा है ना बड़ा, एकदम कंफर्टेबल है। यहाँ पर ये पार्किंग, चारों इंडिकेटर एक साथ ऑन करने के लिए स्टीयरिंग के लेफ्ट हैंड साइड पे आपको एक स्विच मिलता है। राइट हैंड साइड पे hand raise, lower beam, upper beam, lighting वगैरह की फंक्शनैलिटी, इंडिकेटर सब एक ही कॉम्बो स्विच में आपको मिल जाते हैं। नीचे चाबी लगाने के लिए की होल दिया गया है और उसके नीचे आपको इंजन को बंद करने के लिए एक पुल एंड लीवर दिया गया है। Tractor के अंदर ये बेस मॉडल है तो इसमें सिंगल क्लच है, लेकिन Tractor के अंदर आपको डुअल क्लच का ऑप्शन भी मिलता है, जो कि एक ही पैडल में दो ऑपरेशन वाला डुअल क्लच इसमें आता है। आधा दबाने पर Tractor रुक जाता है, पूरा दबाने पर पीटीओ पर लगा हुआ इंप्लीमेंट भी रुक जाता है। यहाँ पर यह है पीटीओ का लीवर।
सिंगल स्पीड स्टैंडर्ड 540 आरपीएम वाली पीटीओ है, उसको मैनेज करने के लिए यहाँ पर आपको पीटीओ का लीवर दिया गया है। फाइबर का टूल बॉक्स है आपके टूल वगैरह रखने के लिए। बात करें Tractor के गियर बॉक्स की तो इसके अंदर आपको आठ गियर आगे जाने के लिए, दो गियर पीछे जाने के लिए स्लाइडिंग मैश तकनीक के साथ, सेंटर शिफ्ट गियर लीवर्स के साथ गियर बॉक्स मिलता है। कांस्टेंट मैश होना चाहिए था, स्लाइडिंग मैश काफ़ी पुरानी तकनीक है, लेकिन सोनालिका ने इस Tractor में अभी उसी पुरानी तकनीक को दिया है। लेकिन गियर शिफ्टिंग में सोनालिका दिक्कत नहीं करता। तेल में डूबे हुए डिस्क ब्रेक हैं, सूखे वाले डिस्क ब्रेक भी आपको कंपनी ऑप्शन के तौर पर दे रही है, आप सूखे भी ले सकते हैं, डिस्क ब्रेक भी ले सकते हैं। 2000 केजी की लिफ्ट कैपेसिटी है। पोजीशन कंट्रोल, ड्राफ्ट कंट्रोल के लीवर आप देख सकते हैं आपके राइट हैंड साइड पे। किसान साथियों, ये Tractor लगभग पाँच लाख रुपए के आसपास आता है। एरिया के अनुसार, मॉडल के अनुसार पैसे अलग-अलग हो सकते हैं, लेकिन पाँच लाख रुपए की वैल्यू में एक काफ़ी शानदार Tractor है। वीडियो अच्छी लगी हो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। अगर वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो कृपया से पेज को फॉलो करें। धन्यवाद।